So guys welcome back to my channel that is tyagi bandhu blog. ये इंस्टाग्राम आईडी मेरी आ रही है, यदि कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कर सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है meconic acid acid test is used for. जो मिकोनिक एसिड टेस्ट होता है वो अफ्यूम के लिए होता है। पी डायमिथाइल अमीनो बेंजाल्डिहाइड जो रिएजेंट होता है इरगॉट के लिए होता है। थाइलोक्विन टेस्ट होता है सिनकोना के लिए, और बोरन ट्रैगर टेस्ट होता है सेना ग्लाइकोसाइड के लिए। तो अगला क्वेश्चन है non uniform distribution of colour on tablet surface is known as mottling. इसे मॉटलिंग कहा जाता है। अगर हम ओवरकम करना है तो आपको एक्सप्लेनेशन दी गई है नीचे कैसे कैसे ओवरकम कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। और हम इसी के साथ शुरू करते हैं next question third. The artificial sweetener which is 500 times sweeter than sucrose and has a bitter after taste. इसका आंसर है दोस्तों सैकरिन, आंसर डी। तो आप एक्सप्लेनेशन भी देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the H L B value for lipophilic surfactant is, इसके लिए होती है थ्री टू एट। मैंने एक्सप्लेनेशन इसलिए दी ताकि आप पॉज करके वीडियो देख सके, ज़्यादा टाइम वेस्ट करके मैं खुद अपने आप बोल के ज़्यादा इसको एक्सप्लेन ना कराऊँ। मैं ये चाहता हूँ आप जल्दी से जल्दी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोलॉइडन कंटेन, जो कोलॉइडन होता है वो क्या कंटेन करता है, उसमें नाइट्रोसेलुलोज होता है और नीचे एक्सप्लेनेशन दी गई है। Collodion is a flammable syrupy solution of the pyroxylin और nitrocellulose. Next one, USP type one glass standard for, USP type के लिए कौन सा ग्लास होता है, वो होता है हाईली रेजिस्टेंट बोरोसिलिकेट ग्लास। तो आंसर है इसका सी। बाकी type one, type two, type three नीचे दिए गए हैं, आप खुद पढ़ लीजिए। नेक्स्ट है liquor test is carried out for, liquor test किसके लिए यूज होता है, ये होता है एम्फ्यूल के लिए। Liquor test is performed by the means of vacuum pressure treatment and methylene blue in the ampoule. और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा eighteen, sorry eight, cab O sil sil is used as, जो कैब ओ सिल होता है वो किसके लिए यूज हो जाता है, वो यूज होता है आंसर डी ग्लाइडेंट के लिए, फ्लॉप प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए। बाकी एक्सप्लेनेशन में पढ़ लीजिए। Next question, the Schick test is determine, मैंने काफ़ी बार डिटरमाइन किया है, यानी बताया भी है मैंने आप लोगों को, ये होता है डिफ्थीरिया के लिए। इसका आंसर है सी। बाकी जो टेस्ट है वो आपको नीचे दिए गए हैं, एक्सप्लेनेशन से आप बेहतर आप आइडिया लगा सकते हैं। नेक्स्ट वन है the holding method for pasteurization of milk require, milk के लिए जो पाश्चराइजेशन मेथड है इसके लिए नीचे एक्सप्लेनेशन में दी गई है, लेकिन इसका आंसर जो है डी है, 62.5 डिग्री टेम्परेचर 30 मिनट्स के लिए। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ट्वेल्थ क्वेश्चन, सॉरी ये फिर से रिपीट हो गया है सडनली बाय मिस्टेकनली इसमें। तो आप देख सकते हैं कि टू मेथड है, इसको बोलते हैं होल्डिंग मेथड को एल टी एल टी और H T H T method भी बोलते हैं, H T S T method भी बोलते हैं। एक्सप्लेनेशन जरूर पड़ेगा ताकि बेटर आप समझ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है the acid fast staining characteristics of mycobacteria appear to be due to which of the following constituent. इसका आंसर है बी, जो माइकोलिक एसिड है। बाकी एक्सप्लेनेशन से आपको बेहतर ही आइडिया लगा लगा सकते हैं कि इसकी क्यों ऐसा होता है। Next one, Fourteen, optic neuritis and peripheral neuritis जो होती है वो किस चीज़ का एडवर्स इफेक्ट होता है, वो होता है इंथाम्ब्यूटल से ऑप्टिक न्यूट्राइटिस होती है, आंखों का जो रोग होता है, और पेरिफेरल न्यूट्राइटिस आपके आइसोनियाजिड से होता है। दोनों ही एंटी ट्यूबरक्लोसिस ड्रग है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बाकी एक्सप्लेनेशन पढ़ लीजिए। Fifteen, live oral polio vaccine is, जो लाइव ओरल पोलियो वैक्सीन होती है वो साबिन वैक्सीन होती है, जो सॉल्क होती है वो आईपीवी होती है, और जो साबिन होती है वो ओपीवी ओरल पोलियो वैक्सीन होती है। Next is sixteen, vulcanizing agent for rubber. Rubber के लिए वोल्केनाइजिंग एजेंट सल्फर होता है, वो इसकी इलास्टिसिटी और स्ट्रेंथ और हार्डनिंग सल्फर की वजह से बाय हीट उसको करते हैं तो उसे हमारे इसकी प्रेजेंस से पता चलता है। नेक्स्ट मूव करते हैं सेवनटीन, बेकिंग सोडा, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, N A H C O three ये इसका फॉर्मूला होता है, और इसे बेकिंग पाउडर बाइकार सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहा जाता है, और बाकी जो एन ए टू वो वॉशिंग सोडा होता है, ये एक्सप्लेनेशन में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम मूव करते हैं। सडनली बीच में फिर से ये क्वेश्चन आ गया है, क्योंकि जब मैं एडिटिंग कर रहा था तो उसमें आइडिया नहीं लग रहा था, कुछ क्वेश्चन रिपीटेड भी होंगे तो उसके लिए सॉरी। नेक्स्ट है एटीन, फ्रोसेमाइडिज है, जो फ्रोसेमाइडिज होता है वो सल्फोना डायरे सल्फोनामाइड डेरिवेटिव्स होता है, ये आपने पढ़ा होगा, और जो कि लूप के डायरेटिक्स के अंडर आता है, जो ब्रांड नेम से लेसिक्स आता है। Next one, which one is beta lactam antibiotic, ये सारी ही बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स है, ऑल इसका आंसर है डी। आप देख लीजिए नीचे एक्सप्लेनेशन में दी गई है कि कौन कौन सी जो एंटीबायोटिक्स है वो अंडर बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स में इंक्लूड होती है। और चलिए मूव करते हैं question twenty, the only movable bone of the skull. Skull की जो ओनली मूवेबल है वो मैंडिबल मूव होती है, बोन होती है, जो हमारे जबड़े की बोन होती है, मैंडिबल उसे कहा जाता है। बाकी एक्सप्लेनेशन में आप बेटर इसे पढ़ सकते हैं कि हमारे largest bone, lowest bone face की, इसके बारे में पढ़ सकते हैं। Next one twenty one, intrinsic factor is produce by, जो इंट्रिंसिक फैक्टर होता है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, वो है पराइटल सेल। ए इसका आंसर है। इंट्रिंसिक फैक्टर के बारे में एक्सप्लेनेशन नीचे दी गई है। Next one twenty two, the reverse pacemaker, जो रिवर्स जो पेस मेकर होता है वो ए वी नोड्स होता है, ऐसे पेस मेकर वैसे ऐसे नोड होता है हार्ट का। बाकी आप एक्सप्लेनेशन पढ़ सकते हो। और नेक्स्ट की मूव करते हैं twenty three, antidote for organo phosphorus जो पॉइजनिंग होती है उसके लिए एट्रोपिन दिया जाता है, जो नल ऑक्सीजन होता है वो ओवरडोज देता है, ऑफॉइड की जब ओवरडोज हो जाती है उसके लिए नल ऑक्सीजन देते हैं। चलिए मूव करते हैं next, the antidote for paracetamol poisoning, basic common question है, एन एसिटाइल सिस्टीन इसके लिए दिया जाता है, और आंसर है ए, जो फ्लूमाजेनिल है वो दिया जाता है बेंजोडाइजेपिन की जब ओवरडोज होती है उस कंडीशन में हम फ्लूमाजेनिल देते हैं। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट की ओर। Twenty fifth, Wagner test is use for the detection of a alkaloid के लिए होता है, आपको पता है Wagner jet aqueous iodine solution use किया जाता है। बाकी आप पढ़ सकते हैं नीचे दिए गए हैं टेस्ट इसमें एल्केलॉइड के लिए सारे।
इसमें से अब नेक्स्ट मूव करते हैं। An alkaloid present in opium having smooth muscle relaxant morphine ये आपको पता नहीं होता है स्मूथ मसल रिलैक्सेंट हम यूज़ करते हैं पेपावरिन मॉर्फिन हम एनाल्जेसिक कोडिन हम एंटीटसिव और एनाल्जेसिक बाकी आप पढ़ सकते हैं। Next one the family of plant cinchona इसकी सिनकोना की फैमिली रूबियसी होती है। और बाकी आप पढ़ सकते हैं नीचे इसके बारे में मैंने एक्सप्लेनेशन दी गई है कि जो इसकी other species next one the poison act दो पॉइजन एक्ट आता आया था ये 1919 में आया था, इसका आंसर बी है। बाकी मैंने बाकी जो एक्ट थे उनके बारे में थोड़ी डिटेल दी थी, जो बेसिक बेसिक इंपॉर्टेंट है वो आप इससे पढ़ सकते हो। चलिए मूव करते हैं next one twenty nine schedule O होता है डिसअफेक्टेड के लिए ऑप्थेल्मिक मत जाल मत टिक कर लेना, ये डिसअफेक्टेड के लिए होता है। बाकी एफ़ एफ़ होता है ऑप्थेल्मिक के लिए, ये है बाकी एस होता है कॉस्मेटिक के लिए। नेक्स्ट मूव करते हैं। One molecule of human globulin is transport how many molecule of the oxygen ये करती है एक से चार मॉलिक्यूल करती है ऑक्सीजन के। आ, बाकी आप जुड़े रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बाकी ये क्वेश्चन रह गया था इलेवन ह्यूमरल इम्यून जो सिस्टम है वो मीडिएट किया जाता है बीटा सेल लिम्फोसाइट्स से। ये देखिए मैंने एक्सप्लेनेशन भी दी जाती है। सेल मीडिएट इम्यूनिटी होती है टी सेल में और ह्यूमरल इम्यूनिटी होती है बी सेल में। जो प्रीवियस क्वेश्चन जो छूट गए थे वो यहाँ कवर कर रहा हूँ। Sterilization temperature aqueous solution of autoclave में स्टरलाइजेशन होती है 121 डिग्री सेल्सियस पे 50 मिनट के लिए। बाकी आप एक्सप्लेनेशन से बेटर पढ़ सकते हो कि कितने मिनट के लिए कितना। Thank you very much.